Hello friends, welcome to WsCube Tech. मैं वीरेंद्र। आज हम सीखने वाले कि कंटेंट जो आप लिखेंगे उससे पहले रिसर्च कैसे करना है। कोई टॉपिक है या फिर टॉपिक को ही रिसर्च करना है, वो कैसे करेंगे, प्लस जो टॉपिक आपके पास मिल गया है आपको उसके लिए content research कैसे करेंगे, ऐसे कैसे कंटेंट लिखेंगे जो लोग वैल्यूएबल, लोगों को वैल्यू मिले उस कंटेंट से, प्लस ऑथेंटिक साउंड करे आपका कंटेंट। तो पहले हम देखते हैं कि इंपॉर्टेंस क्यों है content research, आपको अच्छे से क्यों, कंटेंट लिखने से पहले आपको रिसर्च क्यों करनी है बहुत सारी। तो फर्स्ट है कि आपको पता करना है कि आपकी जो टारगेट ऑडियंस है उसके लिए कौन सा कंटेंट वर्क करेगा। तो इसके लिए आप रिसर्च करेंगे तभी पता चलेगा। फॉर एग्जांपल आज देखते हैं कि ई लर्निंग प्लेटफॉर्म्स बहुत सारे हैं, लेकिन कुछ प्लेटफॉर्म्स ऐसे हैं जो मतलब मोस्टली ऐसे हैं जो कि स्टूडेंट पे फोकस्ड है, बट कुछ आजकल सॉफ्टवेयर टूल्स या फिर ऐसे वेबसाइट्स वगैरह हैं जो टीचर्स के लिए भी आ, कुछ वैल्यूएबल कंटेंट क्रिएट करने के लिए उनको एक प्लेटफॉर्म टाइप देते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कोई सॉफ्टवेयर बना दिया जिस, जिससे कि कोई टीचर्स हैं वो अच्छे से रिकॉर्डिंग या कोर्सेज बना सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल वैसे ही है, तो वो भी एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म या फिर ई लर्निंग जो स्टूडेंट्स या फिर टीचर्स हैं उनको टारगेट करते हैं वो लोग। तो आपकी जो ऑडियंस है वो कैसे पता करनी है आपको, उस हिसाब से ही कंटेंट आपको रिसर्च करना है। तो रिसर्च करेंगे तो पता चलेगा कि लोग, आपकी ऑडियंस है उसके लिए वो क्या रिसर्च, वो सर्च क्या कर रही है गूगल पर और वो किस टाइप का कंटेंट ढूंढ रही है वहाँ पर। तो ये रिसर्च करेंगे इसके लिए। दूसरा, जब आप कंटेंट जो क्रिएट करते हैं उसको ऑथेंटिक बनाना है आपको। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप जो भी आर्टिकल या ब्लॉग पोस्ट लिख रहे हैं उसमें अंदर आप जो स्टैट्स यूज़ करेंगे, फॉर एग्जांपल आपने आर्टिकल लिखा है कि what is local SEO, local SEO पे आर्टिकल लिखा है। लोकल SEO का मतलब है कि लोकल लोग जो है, कोई भी सिटी के अंदर कोई लोग रहते हैं वो गूगल पे क्या सर्च करते हैं। जैसे कि आप सर्च करते होंगे कि डॉक्टर्स नियर मी या फिर डॉक्टर्स इन इन दिल्ली, तो इस इन इन पे लोग क्या सर्च कर रहे हैं, प्लस आपको दिखाना है कि इंपॉर्टेंस क्यों है लोकल SEO, कोई भी वेबसाइट है बिजनेस, उसको लोकल SEO क्यों करना चाहिए। तो आप वहाँ पे दिखाएंगे कि कितने परसेंट लोग लोकल सर्च करते हैं आप, और कितनी वेबसाइट है जिनको अच्छे क्लाइंट्स मिलते हैं लोकल SEO के थ्रू। तो ये चीज़ें आपको जब स्टैट्स दिखाएंगे, नंबर्स दिखाएंगे आप कि ये रिसर्च के थ्रू फैक्ट्स है, गूगल ने अपने जो डेटा है सर्च का वो दिखाया है कि इतना ऐसा कुछ होता है, तो लोगों को बिलीव होता है, आपके जो कंटेंट उस पर ट्रस्ट होता है। तो बाकी आगे जो पॉइंट्स आप कवर करेंगे आपकी जो ऑडियंस के लिए, तो आप फिर दिखाएंगे कि लोकल SEO हमसे करवा लो, फॉर एग्जांपल कोई Digital Marketing company है फिर SEO कंपनी है, तो फिर वो लोग उस आपकी सर्विस को लेना प्रीफर करेंगे कि उनको पता चलेगा कि इंपॉर्टेंस क्या है। तो ये चीज़ें आप कैसे बिल्ड करेंगे अपने कंटेंट में, तो उसके लिए आपको रिसर्च करनी पड़ेगी, जो नंबर्स निकालने हैं वो आपको रिसर्च करने पड़ेंगे। तो इसके लिए रिसर्च करनी आपको ज़रूरी है। फिर देन जो राइट कंटेंट, मतलब आपकी जो ऑडियंस, टारगेट ऑडियंस है, वो कंटेंट जो सर्च करिए गूगल पर, वैसा कंटेंट ही एग्जैक्ट आपको क्रिएट करना है, जिससे कि आपकी उनके जो माइंड में जो क्वेश्चंस हैं वो सारे आप कवर कर ले उसके अंदर। बाकी ऐसा नहीं हो कि आप उनको आ, इरिलेवेंट या फिर कुछ इन्फॉर्मेशन जो आप उनको ढूंढ रहे थे वो वो आपके कंटेंट में मिले नहीं और जो आपके कॉम्पिटिटर्स हैं, जो दूसरी वेबसाइट्स हैं जो उस टॉपिक पर रैंक कर रही है, उन पर उन पर जाकर उनको इन्फॉर्मेशन मिले। तो आपको ट्राई करना है कि राइट कंटेंट ये आपको रिसर्च करके ही कवर होगा ये सब चीज़ें। देन ट्रैफिक और सोशल शेयर बढ़ाना आपके, आपको अपनी वेबसाइट के कंटेंट पर। तो उसके लिए आप अच्छा कंटेंट लिखेंगे जिसमें बहुत सारे इंफॉर्मेटिव होगा और जो वैल्यू प्रोवाइड करेगा कंटेंट यूजर्स को, तो वो अपने दूसरे जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स है, फॉर एग्जांपल आपकी आर्टिकल की लिंक किसी ने फेसबुक पे शेयर कर दी, ट्विटर पे शेयर कर दी या लिंक्डइन पर शेयर कर दी, तो वहाँ पे वो लिंक फैच करता है, तो वहाँ से आपका ट्रैफिक इंक्रीज हो जाता है। तो ये चीज़ आप जब अच्छा कंटेंट करें, क्रिएट करेंगे अच्छी रिसर्च करके, तो सोशल मीडिया पे शेयर भी मिलेगा और ट्रैफिक भी इंक्रीज होगा। तो हम नेक्स्ट देखते हैं कि करना कैसे है रिसर्च। स्टेप बाय स्टेप हम बहुत सारी जो इंपॉर्टेंट टिप्स है वो कवर करते हैं। फर्स्ट है कि गूगल सर्च से आपको स्टार्ट करना है। तो आपको टॉप रिजल्ट्स हैं, टॉप रिजल्ट्स का मतलब है कि आप कोई भी आपके जो टॉपिक का की फ्रेज या कीवर्ड है वो आप सर्च करेंगे कंटेंट लिखने से पहले, तो जो टॉप रिजल्ट्स है, टॉप रिजल्ट्स वही होते हैं जो जिन्होंने अच्छा क्रिएट ऑलरेडी किया है कंटेंट और लोग उसको प्रीफर कर रहे हैं, उनके मतलब बाउंस रेट भी कम है तो लोग क्लिक करके वहाँ पे शेयर भी कर रहे हैं। तो सारी चीज़ें रैंकिंग फैक्टर कवर करके वो एक आर्टिकल रैंक कर रहा है, तो उन्होंने अच्छा कुछ कवर किया इसीलिए वो रैंक कर रहा है। तो आप उनसे कुछ देखेंगे, उनकी रिसर्च करेंगे उन्होंने क्या किया। जैसे हम देखते हैं फॉर एग्जांपल आपका टॉपिक है importance of cyber security, businesses को साइबर सिक्योरिटी सर्विसेज या फिर साइबर सिक्योरिटी का क्यों ज़रूरत है, बेनिफिट्स क्या हैं। तो हम जैसे कि हम सर्च कर लेते हैं इंपॉर्टेंस, जैसे इंपॉर्टेंस ऑफ साइबर सिक्योरिटी, या फिर हम और नैरो डाउन करना है अपनी रिसर्च को तो फॉर बिजनेस के लिए अपन सर्च कर लेते हैं। जो टॉप रिजल्ट्स है कुछ, जैसे बीबीसी का बहुत ही ऑथेंटिक वेबसाइट है, अपगार्ड ऑथेंटिक वेबसाइट है, इनकी जो आपको लगता है कुछ वेबसाइट को अगर आप जानते हैं पहले से, फॉर एग्जांपल आप कभी Digital Marketing के टॉपिक सर्च करेंगे तो बैकलिंक को, मॉज, नील पटेल, हबस्पॉट, ऐसी वेबसाइट है उनको आप जानते हैं तो हमेशा अच्छा कंटेंट क्रिएट करते हैं, तो उनकी वेबसाइट आप देखेंगे। अब इस टॉपिक में जैसे कि जो मुझे लगी ऑथेंटिक वेबसाइट उनको मैंने ओपन कर लिया, तो ये इन्होंने टॉपिक्स कवर किए हैं और जो टॉप टेन बेनिफिट्स है या इंपॉर्टेंस है वो उन्होंने कवर कर लिए यहाँ पर। फिर दूसरी वेबसाइट पर देखेंगे तो इन्होंने भी अच्छे से कॉम्प्रिहेंसिव पहले इंट्रोडक्शन लिखा है। फिर जैसे आप देखेंगे यहाँ पर ये जो पैराग्राफ है, इन्होंने यहाँ पर एक स्टडी की लिंक डाली है ऑथेंटिक कंटेंट बनाने के लिए कि 84% of Canadian executive believe that their organization was better than average और a top performer when it came to cyber security matters. तो साइबर सिक्योरिटी इंपॉर्टेंस क्यों था, वहाँ पे कनाडा की जो बिजनेस थी उन्होंने रिसर्च में 84% लोगों ने इसका बिलीव का इंपॉर्टेंस माना। तो वो चीज़ आपको यहाँ पे ऐसे स्टेट्स आपको भी अपने जो कंटेंट है उसमें इंक्लूड करना है। दूसरा अगर इसका वापस देखें अपन कि इसमें भी रिसर्च इन्होंने इंक्लूड की है कि नहीं की है, तो यहाँ पे देखेंगे इन 2017 More than 46% of the UK business suffered a cyber attack. तो ये चीज़ आप जब दिखाएँगे ना कि 46% लोग मतलब अराउंड हाफ ऑफ द जो बिजनेसेस है वो साइबर अटैक फेस करते हैं, तो सामने वाले जो बिजनेस आपकी ऑडियंस है उनको पता चलेगा कि साइबर अटैक हमारे ऊपर भी कभी भी हो सकते हैं। तो आप जो आगे टॉपिक्स में आप, आपके जो कंटेंट में कवर करेंगे कि टिप्स ये है, आप साइबर सिक्योरिटी कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, कोई सॉल्यूशन है वो कैसे आप अडॉप्ट करके साइबर सिक्योरिटी इंप्रूव कर सकते हैं बिजनेस की, तो उन पर फिर वो फोकस करेंगे। जब उनको पता लगेगा ही नहीं कि इंपॉर्टेंट है कि नहीं उनके लिए साइबर सिक्योरिटी, तो ऐसे स्टैट्स जब इंक्लूड करेंगे कि उनको जब पता चलेगा कि इंपॉर्टेंस क्यों है उस साइबर सिक्योरिटी का। तो यहाँ से आपको गूगल सर्च से स्टार्ट करना है, यहाँ से आपको बहुत सारे स्टैट्स मिल जाएंगे। फिर दूसरा टिप है कि ऑटो ऑटो कंप्लीट सजेशंस होते हैं, वहाँ से आपको सब टॉपिक्स के आइडिया भी मिलेंगे, प्लस आपको मिलेगा। जैसे कि आप गूगल सर्च ओपन कर लेंगे तो यहाँ पे आप जैसे सर्च करेंगे importance importance of cyber security for business, या फिर मैं अगर इसको साइबर सिक्योरिटी रखता हूँ, फिर आगे मेरे को आईडी ऑटो कंप्लीट सजेशन का मतलब ये है कि आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो गूगल कुछ सजेशन देता है, तो वहाँ से आप आइडिया लेंगे। जैसे कि importance of cyber security for business, for students, in points, in Indian army, in business, in India, during Covid. तो जो टॉपिक आपका है उसको और नैरो या इन डेप्थ करना है। फॉर एग्जांपल आपका टॉपिक है कि इन India में मैं साइबर सिक्योरिटी का इंपॉर्टेंस क्यों है, तो ये टॉपिक मेरा थोड़ा नैरो करके लिखना है मुझे, या फिर बिजनेसेस के लिए जो है वो करना है, या फिर ड्यूरिंग कोविड जैसे कि रिमोट वर्क हो गया था सबका शुरू, तो सिक्योरिटी चैलेंजेस बहुत हो जाता है रिमोट वर्क में, तो उनके लिए आपको फोकस करना है। तो आपको यहाँ से ऑटो कंप्लीट सजेशन में आपको मिल जाएगा कि मुझे किस पे लिखना है, तो आप वहाँ से थोड़ा और आइडिया मिल सकता है आपको। दूसरा, अगर आपको लगता है कि जैसे फॉर बिजनेस है और इन India या फिर ड्यूरिंग कोविड नाइन्टीन, ये सारे पॉइंट्स आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव आर्टिकल में कवर करना है, इन डेप्थ गाइड बनानी है, तो वहाँ से आपको आइडिया भी मिल गया कि क्या क्या आप कवर कर सकते हैं। जैसे कि मैं मान और इसको नैरो करता हूँ, तो मैं अब यहाँ से इसमें देखेंगे तो इन्होंने आगे दिखा दिया कि in health care, in digital transformation, in fintech, fintech का मतलब होता है फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन जो होती है, बैंक्स वगैरह, उनके लिए साइबर सिक्योरिटी इंपॉर्टेंस क्यों है, और हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन होती है उनके लिए हेल्थ केयर डेटा जो है बहुत ही कॉन्फिडेंशियल डेटा होता है पेशेंट्स का, तो वो कैसे सिक्योर कर सकते हैं। तो आपका समझ लो कि हेल्थ केयर वाली टारगेट ऑडियंस है, तो उससे रिलेटेड आप यहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा। या फिर आपको सिर्फ सिंपली बिजनेसेस लिख रहे हैं और फिर आपको सब टॉपिक्स कवर करने की हेल्थ केयर में क्यों इंपॉर्टेंस है, फिनटेक जो फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन है उन, उनमें क्यों इंपॉर्टेंस है, तो यहाँ से आपको थोड़ा रिसर्च के आपको और आइडिया मिल जाए मिल जाएंगे यहाँ पे। द नेक्स्ट है कि हम रिलेटेड सर्च सर्चेज जो आपके टॉपिक्स रिलेटेड वो अपन फाइंड करेंगे। तो पहले आपको सब टॉपिक्स फाइंड करने हैं।
एंड दूसरा रिलेवेंट क्वेरीज और कौन कौन सी है, जैसे कि यहाँ से आपको बहुत सारी सब टॉपिक्स मिल गए। दूसरा है कि जैसे आप वापस यहाँ पे इस पे आते हैं अपन कि importance of cyber security for business हमने सर्च किया था, तो आप लास्ट में देखेंगे गूगल में कि यहाँ पे ये जो रिलेटेड क्वेरीज आती है, यहाँ से आपको देखना है कि लोग और क्वेरीज क्या है। जैसे importance of cyber security in in an organization, cyber security in business, cyber security in digital world, advantage of cyber security, importance of cyber security. और कुछ लोग दूसरे टॉपिक भी सर्च करेंगे ना, जैसे कि आप समझ लो मैं सर्च करता हूँ लोकल SEO, तो लोकल SEO आप सर्च करेंगे तो आपको रिलेटेड सर्च में दिखाएगा कि लोकल SEO सर्विसेज ये लोग क्या सर्च कर रहे हैं और आपके रिलेटेड क्वेरीज क्या हैं। Google local SEO, local SEO strategy, local SEO benefits, local SEO 2021, local SEO blog, local SEO checklist, local SEO for small businesses. तो यहाँ पे आपको सब टॉपिक्स मिल गए अपने आर्टिकल में कवर करने के लिए। अगर आपको पहले से पता नहीं था कि समझ लो मुझे सर्च करना था कि लोकल SEO strategy कैसे, आपसे समझ लीजिए कि what is local SEO पे आप आर्टिकल कवर कर रहे थे और आपको पहले माइंड में नहीं था कि आपको ये था कि मुझे लोकल SEO की डेफिनेशन बतानी है, लोकल SEO के बेनिफिट्स बताने हैं, लेकिन यहाँ से आपको आपको आइडिया मिल गया कि लोकल SEO strategy कैसे बनानी है, तो वो भी आप, वो भी आपको कवर करना है। तो यहाँ से आपको आइडिया मिल गया। फिर लोकल SEO strategy आप रिसर्च करके देख लेंगे कि स्ट्रेटजी कैसे बनानी है, उसको आर्टिकल में कवर कर सकते हैं, या फिर एक नया टॉपिक भी बनाया लोकल SEO strategy का, तो वो बना सकते हैं। तो नेक्स्ट आप फिर ये करने के बाद, इसके बाद हम दूसरा जो टिप है वो हम सर्च करते हैं कि कोरा पे कुछ आइडियाज़ आपको मिल सकते हैं और content research के लिए, और अच्छे जो कंटेंट है आपको फिर की स्टेट्स या फिर नंबर्स या लोगों की क्वेरीज क्या हैं वो आप पता कर सकते हैं। तो हम कोरा पे देखते हैं कि कैसे वर्क करेगा आपके लिए कोरा। जैसे कोरा की साइट ओपन कर ली और हमने सर्च कर लिया कि जैसे आपको टॉपिक है कि how to start a blog, तो जैसे हमने सर्च कर लिया यहाँ पे स्टार्ट ए ब्लॉग, तो यहाँ पे जो लोग क्वेश्चन सर्च कर रहे हैं कोरा पे, वहाँ से आपको आइडिया मिल सकता है कि लोग क्या सर्च कर रहे हैं, उनको आप अपने कंटेंट में क्वेश्चंस को इंक्लूड करके उनको आंसर कर सकते हैं। तो जो लोग सर्च करेंगे वहाँ पर तो आपकी वेबसाइट के रैंकिंग के इंप्रूव जाएंगी, प्लस आपको जो राइट कंटेंट इंक्लूड करना, जैसे हम बात करते हैं कि राइट कंटेंट, तो राइट कंटेंट वो है जो लोग सर्च कर रहे हैं और उनके आपको आप उनकी क्वेरीज को आंसर कर अपने कंटेंट में, उनकी जो रिक्वायरमेंट्स है उनको फुलफिल कर रहे हैं। तो जैसे कि ये क्वेश्चंस आपको मिल गए कि how to, what are the basic step to start a blog, what are some tips for starting a blog, how do I create a blog, why should I start a blog, how much does it cost to start a blog. तो इस टाइप की बहुत सारी आपको क्वेश्चंस मिल जाते हैं कोरा पे, और जो आ, अच्छे क्वेश्चंस हैं उनके लोगों ने आंसर भी किए होते हैं। तो आपको जैसे समझ लो आपको ये क्वेश्चन आंसर करना है इस अपने ब्लॉग में, what is the best advice for starting a blog and earning quickly, तो यहाँ पे लोगों ने क्या आंसर भी दे रखे हैं। तो आंसर से भी आप अपने कंटेंट में जो आंसर आपको करना है वहाँ का आप आइडिया ले सकते हैं कि कि इसका राइट आपको आंसर कैसे करना है। जैसे कि इन्होंने कॉम्प्रिहेंसिव आंसर दे रखा है कि point by point eight points cover कर रखे हैं और लोगों ने इसको देखा भी है, फोर्टी वन पॉइंट फोर के व्यूज़ हैं, तो मतलब ये अच्छा इन्होंने आंसर दिया है तभी इतने व्यूज़ है प्लस अपवोट्स हैं। तो यहाँ पे आंसर भी देख सकते हैं प्लस क्वेश्चन भी देख सकते हैं। तो दोनों आप देखकर अपने कंटेंट की जो रिसर्च कर रहे हैं उससे आपको अच्छा आइडिया मिल सकता है। बहुत बार ऐसे टॉपिक्स होते हैं जिनका ना गूगल पे बहुत कम रिजल्ट्स होते हैं, बहुत कम टॉपिक्स लोगों ने कवर कर रखा होता है। तो कोरा पे आप जाएंगे तो उन टॉपिक्स पे आपको मिल जाता है कुछ ना कुछ आइडिया। तो कोरा एक बहुत वैल्यूएबल रिसोर्स है कंटेंट रिसर्च के लिए, और कीवर्ड्स के भी आपके यहाँ पे बेनिफिट मिलता है कीवर्ड रिसर्च का भी कि लोग क्या सर्च कर रहे हैं। देन नेक्स्ट है कि रिसर्च रिपोर्ट्स निकालनी है। रिसर्च रिपोर्ट जैसे हमने देखा था कि कि आपको स्टैट्स इंक्लूड करना है कि कोई आप लिख रहे हैं कि इंपॉर्टेंस ऑफ साइबर सिक्योरिटी क्यों इंपॉर्टेंट है बिजनेसेस के लिए, तो आपको जब नंबर्स इंक्लूड करेंगे कि समझ लीजिए कि एट्टी परसेंट लोग जो अच्छे बिजनेसेस हैं वो अपने साइबर सिक्योरिटी यूज़ करते हैं अपने बिजनेस को सिक्योर करने के लिए या डेटा को सिक्योर करने के लिए। और दूसरा जैसे कि हमने बता दिया कि fifty percent businesses cyber attacks face करते हैं हर हर साल और उनको डेटा लॉस होता है, फाइनेंशियल लॉस होता है। तो वो ऑथेंटिक रिपोर्ट्स के थ्रू आपको दिखाना है, सिर्फ अपने आप से जो सजेशंस देने या फिर वो नहीं करना है। नंबर्स दिखाएंगे, समझ लीजिए आपने दिखा दिया कोई साइबर सिक्योरिटी में, जैसे हम मानते हैं कि एवास्ट एंटीवायरस है या फिर ऐसे जो बिजनेस है जिनकी साइबर सिक्योरिटी पे लोग जानते हैं, जैसे कि अपन मैकेफी का एंटीवायरस यूज़ करते हैं तो लोग उनको जानते हैं। तो उन उन्होंने अगर कोई रिपोर्ट कवर कर रखी है तो उनके पास एक वैलिड पॉइंट्स हैं, उन पे लोग ट्रस्ट करते हैं, तो उनके कोई रिसर्च है, रिपोर्ट्स है, वो इंक्लूड करनी है। जैसे आप कोई और गूगल पे सर्च कैसे करेंगे ये रिपोर्ट्स वगैरह निकालने के लिए, वो हम देख लेते हैं। तो आपको जो टॉपिक है उसके आगे स्टेट्स करके सर्च करना है। जैसे कि मैं समझ लेता हूँ कि लोकल SEO मेरा था टॉपिक या फिर साइबर सिक्योरिटी, तो मैं सर्च कर लेता हूँ साइबर सिक्योरिटी, ये मेरा टॉपिक था, और फिर स्टेट्स एंड सर्च। तो जैसे फर्स्ट रिजल्ट है twenty twenty one cyber security stats, तो यहाँ पे इन्होंने विद लिंक्स आपको बहुत सारे जो सेंट्रलाइज आपको स्टेट्स मिलना चाहिए वो मिल जाएंगे। 2009 से 2018 तक का पूरा ग्राफ कवर रखा है और ग्रोथ दिखा दी कि साइबर सिक्योरिटी अब और इम्पोर्टेंट क्यों है, आप दिखाने के लिए आपने ये नंबर्स या ग्राफ्स दिखा सकते हैं। तो यहाँ बहुत सारी दिखेंगे तो अलग अलग रिसर्च को इंक्लूड कर रखा है। जैसे कि दूसरा अपन देखते हैं 134 साइबर सिक्योरिटी स्टेट्स, तो इन्होंने इन्होंने भी ऐसा ही कुछ कवर किया हुआ है वेरोनिस की वेबसाइट ने, तो वो हम देख लेते हैं इन्होंने किस तरह से कवर किया है। तो जैसे कि इन्होंने 120 प्लस स्टेट्स एक ही रिपोर्ट में, एक ही आपको आर्टिकल में दे दी है, तो इनमें से आपको जो रिलेवेंट लगती है अपने आर्टिकल के लिए वो आप यहाँ से ले सकते हैं। जैसे कि इन्होंने दिखा दिया कि 95% percent of cyber security breaches are caused by human error. Human error मतलब कोई, अब फॉर एग्जांपल एक कंपनी में बहुत सारे एम्प्लॉयज़ हैं, उनकी कोई मिस्टेक्स की वजह से साइबर अटैक कंपनी पे हो रहे हैं। जैसे कि समझ लीजिए कि उनके ऊपर कोई मेल्स आ रहे हैं जिनमें वायरस वगैरह है, वो अटैचमेंट ओपन कर लिया। तो इस टाइप की जो मिस्टेक्स होती है, तो उन्होंने आगे फिर लिंक भी दिया कि ये रिपोर्ट साइबेंट की है, यहाँ पर लिंक क्लिक करेंगे तो जो ओरिजिनल रिपोर्ट है वहाँ पे आपको वहाँ पे लिंक करने के लिए मिल जाएगा। तो दूसरा गार्टनर ने क्या बोला है साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड उनके रिसर्च में कि security market is expected to reach 170 million dollar in 2022। तो ये अगर आपके कंटेंट में इंक्लूड करना जैसा स्टेट्स है तो आप यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे करके इन्होंने साइमन टेक ने क्या बोला है साइबर सिक्योरिटी मीडिया का क्या है, और बहुत सारे ऐसे इंक्लूड कर रखे हैं और उन्होंने। और जब आप ओरिजिनल रिपोर्ट्स पे भी जाएंगे तो आपको वहाँ से जैसे कि वेरिजन की रिपोर्ट ओपन कर लेते हैं यहाँ से हम, तो इनकी ये पूरी पीडीएफ है। तो इसमें आपको ग्राफ्स वगैरह भी मिलेंगे जो आप अपने कंटेंट में इंक्लूड कर सकते हैं। जैसे कि ये ग्राफ था, अगर आपको ये लगता है कि मेरे इंपॉर्टेंट है, मेरे यूज़ कर सकता हूँ मैं अपने, तो बहुत सारे ग्राफ्स हैं जो आपको रिलेवेंट है कंटेंट से रिलेटेड, वहाँ से आप थोड़ा रिसर्च करेंगे, इनमें से देखेंगे। तो ये रिसर्च का पार्ट होता है कि आपको जो अच्छा कंटेंट बनाने के लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, और मेहनत करेंगे तो अच्छा कंटेंट क्रिएट होगा। तो इस टाइप से आपको ये निकालने पड़ते हैं कि इन पे क्या अटैक्स है, किस टाइप के अटैक्स होते हैं साइबर सिक्योरिटी में। तो इन टाइप से आप सर्च करेंगे। अब मैं जैसे लोकल SEO की बात करता हूँ, एक हम और सर्च करके देखते हैं लोकल SEO इंपॉर्टेंस, जैसे कि अपना टॉपिक था कि लोकल SEO का इंपॉर्टेंस क्यों है। तो जैसे कि अब ऑथेंटिक वेबसाइट, जैसे कि मुझे सर्च इंजन जर्नल है वो एक ऑथेंटिक वेबसाइट लगती है SEO से, SEO की फील्ड में, तो वो मैं ओपन कर लेता हूँ। तो इन्होंने कवर किया कि why what is local SEO and why local search is important. तो इनमें भी अगर आप जाएंगे तो आगे इन्होंने स्टेट्स कुछ ना कुछ इंक्लूड की होगी ज़रूर। जैसे ये देखिए इन्होंने कवर किया है लिंक के साथ, 50% of people who did a local search on their phone went to a physical store within one day. तो इन्होंने आगे यहाँ पे स्टेट दिखाया है, गूगल थिंक विद गूगल का जो रिपोर्ट है वो इन्होंने यहाँ पे कवर की है। फिर ये दूसरा one three four five six seven eight, eight reports को अलग अलग उन्होंने इंक्लूड किया अपने कंटेंट को ऑथेंटिक और जो यूज़र है उसकी ऑडियंस है उसको कन्विंस करने के लिए। तो ये चीज़ आपको करनी है अपने कंटेंट में। जो मोस्ट ऑफ द टॉपिक्स है उनमें आपको कुछ ना कुछ डेटा इंक्लूड करना ही करना होता है, जिससे ऑथेंटिक कंटेंट मिलता है आपको। तो ये इंक्लूड करने के बाद और फिर ये रिसर्च रिपोर्ट्स भी आप सर्च कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ इसमें साइबर सिक्योरिटी रिसर्च रिपोर्ट्स मैंने सर्च कर लिया, तो आपको इजीली जैसे सिस्को है, सिस्को की रिपोर्ट सीरीज यहाँ पे पीडीएफ डायरेक्ट डाउनलोड करने को मिल जाएगी, साइबर सिक्योरिटी वेंचर्स की मिल जाएगी, मैकेफी लैब्स की थ्री रिपोर्ट मिल जाएगी, रिसर्च गेट की मिल जाएगी, ट्रेंड माइक्रो, ये बहुत अच्छी अच्छी वेबसाइट्स है जो जैसे गार्टनर हैं। तो इतनी अच्छी अच्छी वेबसाइट्स की आपको डायरेक्ट रिपोर्ट्स आपको विदाउट ज़्यादा मेहनत के ढूंढना पड़ेगा उनकी वेबसाइट पर जाकर उनकी कोई रिपोर्ट कहाँ पर है। और स्पेसिफिकली 2021 का भी सर्च करना है या फिर 2022 का आगे का नेक्स्ट ईयर का देखना है कि क्या वो आपका क्लाइंट है, तो आपको जो कंटेंट लिखेंगे तो उनको देखना है कि पहले उन्होंने क्या किया है, पहले जो ब्लॉग पोस्ट है उन्होंने किस तरह से किया है कवर, तो वो देखना है। और जैसे समझ लीजिए आप Digital Marketing के टॉपिक सर्च कर रहे हैं तो तो मैं Digital Marketing का कोई ब्लॉग पे चला गया, जैसे कि यार WsCube Tech की जो ब्लॉग है उस पर चला गया, उन्होंने रिसेंटली क्या कवर किया है। जैसे most asked digital marketing interview questions and answer, conclusive guide to Google AMP, accelerated mobile pages, why learn digital marketing, link building mistakes, mobile SEO guide. तो ये कंटेंट उन्होंने कवर किया रिसेंटली, तो मुझे आइडिया मिल सकता है कि अपने ब्लॉग के लिए मैं देख रहा हूँ तो कि और मैं क्या टॉपिक्स कवर कर सकता हूँ Digital Marketing या SEO से रिलेटेड जो ट्रेंड कर रहा है, क्योंकि अच्छी वेबसाइट्स होती है वो ट्रेंडिंग टॉपिक्स और जो लोग सर्च कर रहे हैं उन पर कवर करती है। तो यहाँ से कुछ आपको रिसर्च का आइडिया मिल जाएगा। प्लीज़ इनके जैसे कि समझ लीजिए आपको मोबाइल SEO गाइड से मोबाइल SEO से रिलेटेड कोई टॉपिक लिख रहे हैं तो यहाँ पे आप क्लिक करके उनका भी देख लेंगे कि उन्होंने किस तरह से, जैसे कि इन्होंने जैसे कि ये आर्टिकल है मोबाइल SEO का था, तो मैंने ये आर्टिकल जैसे मैंने लिखा है तो मोबाइल SEO से रिलेटेड आर्टिकल था, तो मैंने मोबाइल SEO का इंपॉर्टेंस क्यों है पहले ये दिखाया कि मोबाइल के लिए आपको ऑप्टिमाइज क्यों करना है वेबसाइट को, क्योंकि अब इसमें जैसे मैं नंबर दिखाया कि 57% जो सर्चेज आ रही है गूगल पे वो मोबाइल डिवाइसेज आ रहे हैं, जैसे कि मोबाइल और स्मार्टफोन और टैबलेट से आ रही है 43% ही, और ये 2017 की रिपोर्ट। और मोबाइल ट्रैफिक इंक्रीज हो रहा है इतना, लास्ट सेवन ईयर्स में कितना इंक्रीज हो रहा है, 2013 से 2019 में क्या डिफरेंस आ गया है। तो इसमें मैंने नंबर्स दिखा दिया जैसे, और रिसर्च रिपोर्ट थी ओरिजिनल उसको मैंने यहाँ पर लिंक भी कर दिया है। और, और अच्छे से कंटेंट को इंक्लूड करने के लिए जैसे मैंने ग्राफिक्स इमेजेस वगैरह यूज़ कर ली है बीच में, जैसे कि यहाँ पे मैंने दिखाना था कि वेबसाइट ऑडिटिंग कर, कैसे करनी है मोबाइल SEO के लिए, तो मेरे कोई वीडियो था WsCube Tech की यूट्यूब चैनल पे, तो वो इंक्लूड कर लिया, जैसे कि डायरेक्ट किसी को और अच्छे से समझना हो डिटेल में तो और वीडियो देखकर उस टॉपिक पे देख सकता है। देन लास्ट जो है अपना टिप वो है बज़ सुमो। बज़ सुमो बहुत ही अच्छा टूल है, इसका फ्री भी है और पेड भी है, लेकिन कुछ जो कॉमन आपके जो फीचर्स है वो फ्री में मिल जाते हैं आपको। जैसे बज़ सुमो की वेबसाइट ओपन कर लेते हैं हम। अब यहाँ पर बज़ सुमो की वेबसाइट ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको कीवर्ड है आपका जो भी टॉपिक है, जैसे कि मैं समझ लेता हूँ कि बिजनेस ग्रोथ टॉपिक है मेरा, तो बिजनेस ग्रोथ पे लोग जो टॉप कंटेंट रैंक कर रहे हैं और लोग सोशल मीडिया बिजनेस पे शेयर कर रहे हैं वो आपको मिल जाएगा आइडिया यहाँ पर। जैसे कि बिजनेस ग्रोथ से रिलेटेड, जैसे कि ये ये वाला टॉपिक मुझे लगा कि मेरे लिए रिलेवेंट है, तो इस पर लोगों ने क्या लगा, थ्री पॉइंट फोर के एंगेजमेंट आई है फेसबुक पे, लोगों ने शेयर किया, कमेंट किया, लाइक किया इसको। ट्विटर पे 125 शेयर्स हैं, पिंटरेस्ट पे शेयर हैं, प्लस बैकलिंक्स इसकी 10 है, एवरग्रीन स्कोर 8 है, टोटल एंगेजमेंट इसकी 3.5 के है। जो टॉप है कंटेंट वो आपको मिल सकता है यहाँ पर। अब जैसे मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ Digital Marketing, तो Digital Marketing से रिलेटेड लोग क्या सर्च, कौन से कंटेंट रैंक कर रहा है और स्पेसिफिकली देख सकते हैं वीडियो, जैसे कि इस आर्टिकल पे 129 के फेसबुक पे इंगेजमेंट है और इस आर्टिकल पर वन सेवनटीन के है। तो मुझे आइडिया मिल सकता है कि कौन से, किस टाइप का कंटेंट रैंक कर रहा है, किस टाइप के कंटेंट को सोशल मीडिया पर शेयर मिल रहे हैं। तो उस कंटेंट को आप जब अपने टॉपिक स्पेसिफिकली आप सर्च करेंगे तो आपको और नैरो डाउन करके आपको टॉपिक जो रैंक कर रहे हैं, जो कंटेंट रैंक कर रहा है उसको आप ओपन कर सकते हैं, देख सकते देख सकते हैं कि उन्होंने किस टाइप से कंटेंट क्रिएट किया है कि उन पर लोग शेयर कर रहे हैं सोशल मीडिया पे। इतने सारे 129.2 के इंगेजमेंट आ रही है सोशल मीडिया पे और ट्रैफिक भी आ रहा है ऑफकोर्स। तो जैसे उन्होंने किया है वहाँ से आप आइडिया ले सकते हैं और किस टाइप से और उन्होंने कोई नंबर्स इंक्लूड किए हैं, ग्राफिक्स इंक्लूड किए हैं, वीडियोस इंक्लूड किए हैं, कंटेंट में सब टॉपिक्स क्या थे, क्वेरीज क्या कवर की लोगों की, वो सब चीज़ें आप इसमें कवर कर सकते हैं इन डेप्थ। और और कुछ फीचर्स है जैसे कि आप कंट्री वाइज भी इसमें फिल्टर डाल सकते हैं, जैसे कि मेरे आ, मेरी टारगेट ऑडियंस अगर India में है तो मैं यहाँ पे India करके क्लिक कर लूँगा और अप्लाई कर दूँगा, तो जो India में ऑडियंस के लिए ज़्यादा वैल्यूएबल है वो दिखा देगा। दूसरा मैं और फिल्टर्स इसमें है, जैसे कि मुझे आर्टिकल्स ही देखने हैं, वीडियोस वगैरह नहीं कवर करने देखने हैं, सिर्फ इन्फोग्राफिक या हाउ टू लिस्ट और आर्ट वाले आर्टिकल्स देखने हैं, तो मैं फिल्टर्स अप्लाई कर दूंगा। अब जैसे इसमें फ्री ट्रायल में थ्री सर्चेज ही अलाउ करता है, तो ये हो गया। तो इसमें आगे आप जैसे करेंगे तो आपको वो दिखा देगा। बस में भी बहुत सारा अच्छा अच्छा टूल है content research के लिए और आपको टॉपिक के आइडियाज़ वगैरह फाइंड करने के लिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंट टिप्स थी content research करने के लिए। जैसे आप कोरा है, गूगल सर्च से स्टार्ट करेंगे, रिपोर्ट्स, स्टैट्स कैसे यूज़ निकालेंगे, जो टॉप रिजल्ट्स हैं उनके एनालिसिस करनी है कि उन्होंने किस तरह से कवर किया है, बज़सुमो यूज़ करके आप पता पता चल जाएगा आपको किस टाइप का कंटेंट रैंक कर रहा है, सोशल मीडिया पर शेयर कर रहा है। तो वहाँ से आपको बहुत अच्छे आइडियाज़ और रिसर्च करने के लिए आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव जो आपका कंटेंट क्रिएट करेंगे वो बिल्ड कर पाएंगे आप। Thank you.